हेलो दोस्तों मैं हूँ विशाल, हेल्फ टूबर में आपका स्वागत है इस वीडियो में मैं आपको बैंक ओफ इंडिया में इंटरनेट बैंकिंग के जरिए इमेल आइडी जोड़ना बताऊंगा, अपने अकाउंट में असानी से इंटरनेट बैंकिंग के जरिए अपना इमेल आइडी जोड़ पाएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने अपने लेप्टोप का इस्क्रीट खोल रखा है और यहाँ पर मैंना गूगल खुला हुआ है, तो यहाँ पर मैं सर्च करता हूँ वी वाई लोगिन कर रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मैं परसनल नेट बैंकिंग है तो यहाँ पर मैं अपना यूजर आइडी डलूँगा, पासवर्ट डलूँगा और यहाँ पर यह कैपचा है, मैं डालके सब्मिट करूँगा तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने अपना user id, password और capture भी डाल लिया है और submit के उपर क्लिक कर लेता हूँ क्लिक कर लिया और यहाँ पर देख सकते हैं कि मेरा internet banking login हो चुका है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मेरा internet banking login हो गया है और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ option है विकल्प option यहाँ पर देख सकते हैं option विकल्प लिखा हुआ है slash option तो इसके उपर आपको क्लिक कर लेना होगा यहाँ पर मैंने क्लिक किया थोड़ा इंटरनेट स्लो है और उसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं कि my profile लिखा हुआ है यहाँ पर my profile इसके उपर आपको क्लिक कर देना होगा क्लिक कर दिया और यहाँ पर देख सकते हैं कि तीन ओप्शन है update mobile number update communication address और update email address तो यहाँ पर आपको update email address के उपर क्लिक करना है आप यहाँ से mobile number भी change कर सकते हैं उपर वाले option से और अपना address भी change कर सकते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं कि old email address में यहाँ पर मेरा कुछ भी नहीं है और new email address में यहाँ पर box भी खाली है तो यहाँ पर मैं अपना email address डालूँगा तो चलिए यहाँ पर मैं अपना email id डाल लेता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं कि मैंने अपना email id डाल लिया है नया और नीचे continue option के उपर click कर लेता हूँ क्लिक किया और मेरे registered mobile number पर OTP आएगा यहाँ पर देख सकते हैं कि OTP id इतना बेज दिया गया है और जो मेरा registered mobile number बैंक ओफ इंडिया में उसके अंत में 272 है यहाँ पर देख सकते हैं कि जो लाल कलर में दिखा रहा है तो अपना OTP मैं यहाँ डाल लेता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना OTP डाल दिया है और यहाँ पर नीचे continue option के उपर क्लिक कर देता हूँ ठीक है OTP आने में थोड़ा लेट हुआ है तो यहाँ पर मैं continue के उपर क्लिक किया क्लिक करने के बाद मुझे transaction password डालना पड़ेगा तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पेज धीरे-धीरे खुल रहा है थोड़ा internet slow है और यहाँ पर confirm transaction के लिए यहाँ पर आपको transaction password डालना होगा तो चली मैं यहाँ पर अपना transaction password डाल लेता हूँ तो दोस्तों यहाँ पर मैंने अपना transaction password डाल लिया है और यहाँ पर submit option के उपर मैंने क्लिक कर दिया है और यहाँ पर देख सकते हैं कि यह देख सकते हैं कि your request has been successfully accepted the detail will be updated within 24 hours यानि कि 24 घंट के अंदर अंदर आपका जो request है वो update हो जाएगा यानि कि आपका email id सो करने लेगा email id से आपको लाव किया होगा कि अबर आप कोई भी IMPs transaction करते हैं या फिर receive करते हैं या फिर कोई FD वगारा खोलते हैं तो उस email पर receiving प्राप्त हो जाएगा ठीक है तो email से बहुत सारे फायदे है bank of India में तो इसलिए आपको email id जोड़ना बहुत ही जोड़ी था तो उमीद है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि किस तरह से आप अपना email id जोड़ सकते हैं तो चले मैं यहाँ पर ok option के उपर click कर देता हूँ यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर मेरा email id जोड़ने के लिए submit हो गया successfully और अब अगली बार से अगर यहाँ पर मैं update email address के उप पर click करूंगा तो यहाँ पर जो मेरा old email id है दिखाएगा वो यहाँ पर देख सकते हैं कि अभी मैंने request के लिए डाल गया है इसलिए यहाँ पर नहीं खुल रहा है your request could not be processed within 7 दीनों तक आपका कोई भी अब आप update नहीं कर सकते हैं अगर आपने कोई एक mobile number email id या फिर address update कर द आपको अपडेट करना होगा ठीक है तो वो मेरा एक या दो दिन में email id सोग करने लेगा मेरा mobile banking अगर है by mobile तो वहाँ पर email id सोग करने लएगा ठीक है profile option में तो इस तरह से आप net banking के जरिए बिना bank में जाए आसानी से अपना email id जोड सकते हैं तो उमीद है कि आपको यह पिचार या फिक कोई राय है तो कमेंट जरूर किजए मैं ज्यास ज्यादा reply देने की कोशिस करता हूं मिलता है किसी अगले नए वीडियो में नए टोपिक साथ धन्यवाद